नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं और आज हम देखेंगे अगले 24 घंटे क्या कुछ एनर्जी आपके पार्टनर की रहेगी और ओवरऑल इस रिश्ते में क्या कुछ हो सकता है और उनके दिलो दिमाग में आपके लिए क्या चलेगा, क्या वो फील करेंगे, ये सब कुछ हम देखने की कोशिश करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। आपको करना है पूरा फोकस अपने पार्टनर के ऊपर और एक लाइक चिपका देना है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। अगले 24 घंटे क्या कुछ एनर्जी रहेगी इस रिश्ते में। ओके गाइज, सबसे पहली एनर्जी अगर यहाँ पर कुछ है तो ये इंसान किसी और के साथ डिस्कस करेगा आपके बारे में। आप दोनों के बीच में जो कुछ भी पास्ट में घटित हुआ है या जिस भी वजह से आप दोनों के बीच में आज, मुझे यहाँ पर बहुत लोग ऐसे दिखाई दे रहे हैं कि पिछले कई दिनों से आप दोनों के बिल्कुल बातचीत नहीं हुई है, बिल्कुल भी नहीं। कुछ लोग नो कांटेक्ट में दिखाई दे रहे हैं और कुछ लोग बिल्कुल कम, ना के बराबर बात होती है आपकी। तो अगले 24 घंटे में ये इंसान सबसे पहले तो आपको लेकर किसी और के साथ चर्चा कर सकता है, अपने दोस्तों के साथ कुछ बातें शेयर कर सकता है। अगर आप पास्ट में कुछ ऐसे इंसान को बोले हो, कुछ झगड़े हुए हैं आप दोनों के बीच में, तो ये इंसान आपकी तकरार कर सकता है कि यार वो ऐसा करती है, वो वैसा करती है, वो मुझे समझते नहीं है। ऐसे कुछ तकरार करने की यहाँ पर एनर्जी है कि इंसान किसी से शिकायत करेगा आपकी। फिर वो कोई भी इंसान हो सकता है, या इस इंसान का दोस्त हो सकता है, या वो आपका कोई दोस्त हो सकता है, या आपकी सहेली कोई भी हो सकता है। तो तकरार करेगा कि आप उसके साथ ठीक से बर्ताव नहीं करते हो। यहाँ पर वाई अक्षर बना है, वाई से उस इंसान का नाम सरनेम शुरू हो सकता है। गाइस, तो जो एनर्जी यहाँ पर आई है कि इंसान अगले 24 घंटे में सबसे पहले किसी के कान भरने वाला है आपके खिलाफ कि यार वो तो मेरे साथ ऐसा करती है, तुम उसको समझाओ, उसको ज़रा बोलो, उसको ज़रा डांटो, ऐसी कुछ फीलिंग यहाँ पर है आपके पर्सन की। सबसे पहले तकरार के ऊपर तकरार करेगा ये इंसान। ओके, बहुत लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि ये इंसान खुद आपसे कांटेक्ट कर सकता है। अगले 24 घंटों में इस इंसान का कोई मैसेज रिसीव हो सकता है और वो खुद डायरेक्ट आपसे बात कर सकते कि यार तुम ऐसा क्यों करते हो, तुमने ये गलत किया, तुमने वो गलत किया, मतलब सिर्फ तकरार, ठीक है, शिकायत। ओके, तो इस इंसान को बहुत गिले शिकवे हैं आपसे, बहुत ज़्यादा। गाइस, आपके पर्सन अगले 24 घंटे लगातार आपके ऊपर ऑनलाइन नज़र रखने वाले हैं। आप हो ऑनलाइन नहीं हो, क्योंकि इस इंसान को आपसे बात करने का मन बहुत करेगा और जितनी बार ये इंसान आपको ऑनलाइन देखेगा उतनी बार इस इंसान को मन करेगा कि बस वो अभी के अभी आपको मैसेज टाइप कर दे, अभी के अभी वो अपने दिल की बात जाहिर करे। जो कुछ भी है, शिकवा है, शिकायत है, तकरार है, झगड़ा है, जो कुछ भी बोलना है इस इंसान को बस बोल दे। इसे बार बार एनर्जी यहाँ पर आ रही है।
कुछ लोग तो यहाँ पर ऐसे हैं कि बिल्कुल भी कुछ बचा नहीं है, ऐसी एनर्जी यहाँ पर आपके पर्सन को ऐसा फील होगा कि यार मैं कैसे बात करूँ, कुछ बचा नहीं है इस रिश्ते में। पास्ट में जो कुछ भी हुआ, चाहे झगड़े हो चाहे ब्रेकअप हो, जो कुछ भी हुआ, इस इंसान को ऐसा लगेगा कि यार वो जो कुछ भी हुआ है उसके बेस पर अगर कोई विचार करे तो कुछ बचा नहीं है इस रिश्ते में। ऐसी एनर्जी कुछ लोगों के साथ रेजोनेट होगा कि इस इंसान को बड़ी उदासी हो सकती है इस बात से कि मैं करूँ तो क्या करूँ, उसके बिना रहा भी नहीं जाता, उसकी तरफ मैं जा भी नहीं सकता। ऐसी एनर्जी आपके पर्सन की रह सकती है। प्यार तो मुझे यहाँ पर भर भर के दिखाई दे रहा है, फिर क्यों इतने झगड़े करते हो? ऐसी क्या बातें हैं कि आप दोनों के बीच में बार बार झगड़े होते हैं? अगले 24 घंटे इस इंसान के दिल में इमोशंस बहुत रहने वाले हैं आपके लिए, ठीक है। ये इंसान जब भी आपके खूबसूरत फोटोज़ देखेगा, इस इंसान को इतना आकर्षण होगा कि वो बस दौड़ कर आ जाए आपके पास। इस इंसान को ऐसा फील होगा कि अब नहीं रहना चाहता वो आपके बिना, अब उसको आना ही होगा, हर हाल में आना होगा। ऐसी एनर्जी यहाँ पर 24 घंटों में है। लेकिन ये इंसान सक्सेस चाहता है और मुझे आपकी भी एनर्जी बहुत ऐसी आ रही कि दोनों भी एक दूसरे के ऊपर बहुत नज़र रखने वाले हो। आप भी इस इंसान के ऊपर नज़र रखोगे, ये इंसान भी आपके ऊपर नज़र रखेगा। मतलब दोनों का भी जो चैन है गायब होने वाला है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि पास्ट में आप दोनों ने भी अपने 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 सक्सेस के लिए एक दूसरे से दूरियाँ बनाई। आप भी अपने लाइफ में सक्सेस होना चाहते थे, ये इंसान भी अपने लाइफ में सक्सेस होना चाहता था। ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर है। और अपने अपने सक्सेस को पाने के लिए आपने एक दूसरे से दूरियाँ बना ली, ऐसे भी मुझे कुछ एनर्जी यहाँ पर आ रही है। ओके, और आपके पर्सन को ऐसा भी एहसास हो सकता है अगले 24 घंटों में कि वो इंसान सब कुछ हासिल कर सकता है, लेकिन वो प्यार, वो प्यार उसको कहीं नहीं मिलेगा जो आप उसको देते हो, जो दिल में आप जगह देते हो, जो प्यार देते हो, जो एक माँ की तरह आप उसकी केयर करते हो, वो प्यार उसको कहीं भी नहीं मिल सकता। इस एनर्जी में आपका पर्सन है, अगले 24 घंटे रहने वाला है। परेशानी बहुत होगी, अपनी गलतियों के ऊपर रिग्रेट भी होगा, ठीक है। लेकिन कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी कि ये इंसान जिद, बहुत ज़िद्दी है। ओके गाइस, मैं बता दूं, बहुत लोग यहाँ पर ऐसे ही है कि आपके दोनों के बीच में कोई बातचीत हो सकती है। बहुत ऐसी एनर्जी है, चाहे वो कॉल के ऊपर हो चाहे मैसेज के ऊपर हो, लेकिन बातचीत हो सकती है। यहाँ पर ओ बना है और यहाँ पर जीरो भी है, तो इस इंसान की ज़िंदगी जीरो है। इस इंसान को ऐसा फील होगा कि वो नहीं तो कुछ भी नहीं, ठीक है। कुछ सच बताना चाहता है इंसान या आपको कुछ सच्चाई पूछना चाहता है। मे बी इसको कोई शक हो सकता है आपके ऊपर, वो पूछना चाहता है आपसे कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, तुम वैसा क्यों कर रहे हो, जो कुछ भी।
या तो इस इंसान को खुद आपको कुछ बातें बतानी है, कोई सच्चाई वो आपको बताना चाहता है। इस इंसान ने पास्ट में जल्दबाजी में बहुत गलत डिसीजन लिए हैं। इतना ज़्यादा ये इंसान जल्दबाजी करता है हर वक्त। जब सही डिसीजन लेने हो तो जल्दबाजी करके कोई फ़ायदा नहीं, लेकिन इस इंसान को कौन समझाए। ये इंसान हमेशा जल्दबाजी करता रहा है। इस इंसान ने आपको छोड़ने में या आपके साथ ब्रेकअप करने में या जो झगड़े हुए उसके आपको ब्लेम करने में, आपको नाराज़गी दिखाने में हमेशा जल्दबाजी करके गलत डिसीजन लिए हैं। और आज ये इंसान पछता रहा है। अगले 24 घंटे में भी इंसान पछताएगा उन बातों के ऊपर जो इसने पास्ट में गलत डिसीजन लिए हैं। ओके, आप बहुत स्पिरिचुअल मुझे दिखाई दे रहे हो गाइस, बहुत स्पिरिचुअल हो। आपका डिवाइन के ऊपर, भगवान के ऊपर विश्वास है और ये इंसान को पता है, आपके पर्सन को पता है कि आप कितने स्पिरिचुअल हो। ये इंसान आपको मिरर भी कर सकता है अगले 24 घंटे। बहुत ऐसी एनर्जी है कि आपको मिरर भी कर सकता है। तो फिर ये आपके एनर्जी के ऊपर डिपेंड है कि आप किस एनर्जी में रहते हो अगले 24 घंटे, और फिर ये इंसान उसी एनर्जी को मिरर करना शुरू कर देगा। ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि इस इंसान को लगता है कि जैसे अंधेरा छाया है उसकी ज़िंदगी में, ना वो अपने करियर में सक्सेसफुल हो रहा है, ना वो अपने प्यार में सक्सेसफुल हो रहा है, ना आप उसकी ज़िंदगी में आ पा रहे हो। ये मतलब ये सब कुछ उसको अगले 24 घंटों में ये बातें उसको बहुत परेशान कर सकती हैं। अंदर से इंसान ऐसा झकझोर सकता है, कुछ टेंशन से इस इंसान की नींद उड़ने वाली है, ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर है। ठीक है गाइस, प्यार तो बहुत है, ऐसा प्यार है कि एक दूसरे के बिना रह तो नहीं सकते हो, फिर क्यों ये इंसान इतना अकड़ दिखाता है और आप भी कम नहीं हो। आप भी जब ये इंसान अकड़ दिखाता है तो आप भी झुकने के लिए कहाँ तैयार रहते हो। ऐसी एनर्जी मुझे अगले 24 घंटों में भी दिखाई दे रही है कि वो इंसान भी अपने अकड़ में है, आप भी अपने अकड़ में हो। ऐसा भी हो सकता है कुछ लोगों के साथ। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि पास्ट में इस इंसान ने आपको शादी को लेकर या तो कमिटमेंट दिया था और तोड़ दिया, या तो हो सकता है कोई शादी को लेकर इशू है। ओके, शादी के बारे में बहुत एनर्जी आ रही है, शादी के ख्याल इस इंसान के दिमाग में चल सकते हैं। या तो आपके लिए रिश्ते आ रहे हो, ऐसे भी हो सकता है, या इस इंसान के घर पर कोई रिश्ते आ रहे हैं, ऐसे भी हो सकता है गाइज। ओके, या अगले 24 घंटों में ये इंसान किसी की शादी की तैयारी करने वाला है, या तो इनके घर परिवार में किसी की शादी है आने वाले समय में, ऐसे भी हो सकता है। ओके, तो गाइज सेलिब्रेशन यहाँ पर दिखाई दे रहा है मुझे। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि अगले 24 घंटों में ये इंसान आपको कोई गुड न्यूज़ भी दे सकता है।
या तो उसको जॉब लग जाए, या आपको वो चाहे जॉब के बारे में हो, चाहे उनके भाई बहन की शादी के बारे में हो, या तो इंसान किसी अपने दोस्तों के साथ शेयर करेगा और वो दोस्तों के थ्रू आपको पता चल सकता है, या तो ये खुद इंसान आपको बता सकता है कि उनके लाइफ में कोई अच्छी बात हुई है बहुत दिनों बाद, वो चाहे जॉब को लेकर हो, चाहे भाई बहन के सगाई को लेकर हो, कुछ भी हो। फोकस करना है अपने पार्टनर के ऊपर। देखते हैं अगले 24 घंटे क्या कुछ एनर्जी रहेगी, देखते हैं। सबसे पहले कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं कि ये इंसान अगर लॉन्ग डिस्टेंस में है तो ये इंसान ट्रैवल करके आपकी तरफ आना चाहता है। या तो इंसान खुद होकर आएगा, या तो इसके दिमाग में कंटिन्यू ये थॉट्स चलेंगे कि मुझे उसकी तरफ जाना है, मुझे इस डिस्टेंस को ख़त्म करना है। और बहुत लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं कि इंसान आएंगे, आपको सरप्राइज़ दे सकते हैं, कोई सरप्राइज़ मिल सकता है आपको। सिक्स ऑफ सोर्स की एनर्जी है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई। देखो जजमेंट गाइस, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपके पर्सन आपको बहुत ही स्पिरिचुअल मानते हैं, वो आपको बेस्ट मानते हैं, हर चीज़ में बेस्ट मानते हैं। दूसरी बात, अगले 24 घंटों में ये इंसान कोई फैसला करने वाला है और वो फैसला मुझे बहुत ज़्यादा ऐसी एनर्जी है कि वो आपकी तरफ आने का फैसला है कि मुझे अब कुछ भी नहीं जानता मैं, मुझे उसकी तरफ बस जाना है। ये फैसला वो हो सकता है। बहुत ज़्यादा ऐसी एनर्जी है और हर किसी के लिए फिर अलग-अलग भी हो सकता है। जो आप चाहते हो वो डिसीजन ही इंसान ले सकते हैं। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि इंसान खुद ही आपको छोड़कर चला गया था और अब खुद ही वापस आने की तैयारी में है अगले 24 घंटे में। ये इंसान पास्ट की बातों को छोड़ देना चाहता है पीछे। उस इंसान को लगता है कि जो हुआ सो हुआ, अब उसको भूल भाल कर हम एक नई शुरुआत करते हैं। तो इंसान let go करना चाहता है उस ट्रेजेडी से, उस, उस जो कुछ भी पास्ट में बातें घटित हुई आप दोनों के बीच में, उन बातों से इंसान निकलना चाहता है बाहर और आपकी तरफ आना चाहता है। और राशि है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी। ये इंसान आपके साथ फिजिकल होने के बहुत सपने देखेगा, बहुत ड्रीम करेगा, या कुछ लोगों के साथ ये पॉसिबल भी हो सकता है कि इंसान जैसे ट्रैवल करके आने वाला है आपके पास, तो बहुत कम लोगों के साथ ये रेजोनेट होगा कि आप दोनों मिल सकते हो, गले से लगा सकते हैं पर्सन आपको, या फिजिकल हो सकते हैं आपके साथ। ऐसी एनर्जी यहाँ पर बहुत है। और अगले 24 घंटों में आपके साथ जस्टिस भी हो सकता है। जिनको भी जस्टिस का इंतज़ार है, बहुत ऐसी एनर्जी है कि आपके साथ जस्टिस होगा। जो जस्टिस का कार्ड इतने सारे नहीं चाहिए हमें। कॉलिंग, इस इंसान को आपकी अहमियत समझ में आएगी, बैलेंस होगा, जस्टिस होगा। बहुत ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है कि अगले 24 घंटे में कुछ लोग मुझे मुलाकात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर बहुत ऐसी स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग एनर्जी है। PUNARMILAN हो सकता है कुछ लोगों के लिए, जैसे कि इंसान देखो, अ, वापस आ रहा है, ठीक है, पुरानी बातों को छोड़कर वापस आ रहा है, ये फैसला कर रहा है। अगले 24 घंटों में इस इंसान सा, इस इंसान का कोई बड़ा फैसला होने वाला है और कुछ लोगों के साथ ये रेजोनेट होगा कि आपका PUNARMILAN होने वाला है, ठीक है, लौट कर आ रहा है ये इंसान और आप दोनों एक हो सकते हो, PUNARMILAN हो सकता है, ठीक है, ऐसी एनर्जी यहाँ पर है। और देखते हैं अगले 24 घंटे क्या कुछ हो सकता है। डेफिनेटली कॉलिंग, मैसेज, ऐसी बातें हो सकती हैं। आपके दूर होने से इस इंसान को बहुत एनजाइटी फील होगी। ये इंसान अपने आप को रोक नहीं पाएगा, आपको कॉल मैसेज करेगा। बहुत ऐसी एनर्जी है कि इस इंसान की तरफ से कोई कॉल, कोई मैसेज आएगा और जो लोग इस इंसान को मैनिफेस्ट कर रहे हो ये भी होते हुए दिखाई दे रहा है और आपके पर्सन की ये हालत रहेगी आपके बिना, फिर वो खुद को रोक नहीं पाएंगे और वो आपको कॉल करेंगे, मैसेज करेंगे। और देखते हैं क्या आता है। सोल पर्पस, गाइस आपको बताया जा रहा है कि आपको अपने सोल पर्पस को ढूंढ कर उसके ऊपर काम करने की आवश्यकता है, ठीक है। तो जिनको पता है कि आपका सोल पर्पस क्या है उनको तो कोई टेंशन नहीं है, आपको उसके ऊपर काम करना है। जिनको पता नहीं है उनको अपना सोल पर्पस ढूंढने की आवश्यकता है। देखो, अ, एंजल की ब्लेसिंग है आपके ऊपर, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको बैलेंस करने की ज़रूरत है। नंबर 29 किसी की बर्थडे हो सकती है यहाँ पर। रेनबो, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि देखो आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ तो है, बस आप उस खुशियों को देख नहीं पा रहे हो, जैसे कि बादलों के पीछे वो खुशियाँ छुपी हुई हैं। मे बी भगवान ने बहुत कुछ आपको दिया है लेकिन आप उन खुशियों को देख नहीं पा रहे हो, आपको देखने की आवश्यकता है, ठीक है। और नंबर 26 बर्थडे हो सकती है, सरप्राइज मिल सकता है आपको। वाओ, बहुत ही खूबसूरत एनर्जी। अ, जैसे कि हम अगले 24 घंटों की रीडिंग कर रहे हैं तो कुछ लोगों के लिए अगले 24 घंटों के अंदर आपको कोई सरप्राइज मिल सकता है, इस इंसान का कॉल, कोई मैसेज आ सकता है। नंबर 31 है यहाँ पर और सरप्राइज मिल सकता है जो आपने सोचा भी नहीं होगा, मतलब आपके दिलो दिमाग में भी वो बात नहीं होगी, ऐसा कोई बड़ा सरप्राइज आपको मिल सकता है अगले 24 घंटों में, ठीक है। इस डेक से देख लेते हैं।
इंटेंशन गाइस, चाहे दुनिया जैसे भी हो, आपको अपने इंटेंशन प्योर रखना है। कोई कैसे भी व्यवहार करे, अपने अपने इंटेंशन आपको प्योर रखने हैं और फिर देखो सब कुछ अच्छा होगा। पेशेंस रखो, आपके लाइफ में सब कुछ आने वाला है जो आप चाहते हो, बस थोड़ा सा पेशेंस रखने की आपको ज़रूरत है। जो बेसब्र हो रहे हो, एक रात में कुछ भी नहीं होता, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, ठीक है। देखो खुशियाँ आएगी, जिन खुशियों का इंतज़ार आपको है वो खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में आने वाली है। थोड़ा सा पेशेंस रखो, ठीक है। तो ये एनर्जी आपको यहाँ पर आई है। यूनिवर्स आपसे कहना चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में भर भर के खुशियाँ आने वाली हैं। और क्या है देखते हैं। Ask for help from others. कुछ ऐसी बातें हैं कि अगर आप किसी से हेल्प ले सकते हो तो लेनी चाहिए आपको, आपको पूछना चाहिए। देखो गाइस, किसी को क्या पता कि आपको किस हेल्प की ज़रूरत है, तो आपको पूछना चाहिए। हेल्पफुल पीपल, देखो वापस वही एनर्जी, ऐसे लोग आपके आसपास है जो आपको हेल्प कर सकते हैं, लेकिन आप पूछ नहीं रहे हो। ओके, वापस वही एनर्जी आई है यहाँ पर। और आपके दिमाग में जो भी सवाल है उसके जवाब तो आपको मेडिटेशन के थ्रू ही मिलेंगे, कोई और आपके सवालों का जवाब नहीं दे सकता। रिमेन पॉजिटिव, सब कुछ पॉजिटिव घटित होगा, विश्वास रखिएगा, सब कुछ होने वाला है। कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है कुछ लोगों को यहाँ पर। ऐसे हो सकता है कि आपने या तो बहुत ज़्यादा अगर आपने ज़िंदगी में कॉम्प्रोमाइज़ किया है तो एंजल आपसे कहते हैं कि अब ये कॉम्प्रोमाइज़ करना छोड़ दो। अगर आप कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हो, छोटी छोटी चीज़ों के लिए भी आपने कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है, तो ईश्वर एंजल कहते कि आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, तब जाके सिचुएशन इम्प्रूव होगी। ओके, आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।